तो हम बात कर रहे थे आपके लगन चार्ट में जब विभिन्न भावों में मंगल स्थित हो और अगर आपको मंगल की महादशा भी आ रही हो तो ऐसे में आपको क्या-क्या परिणाम मिल सकते हैं। इस वीडियो में आठवें भाव के बारे में बात करेंगे। आठवें भाव में अगर आपका मंगल स्थित है और अगर आपको मंगल की महादशा शुरू होने वाली है या शुरू हो चुकी है तो आपको आपके कार्य क्षेत्र में अत्यंत व्यवहारिक बनने की ज़रूरत है। आपको बहुत ज़्यादा बड़ी बातें करना, बहुत बड़ा कुछ सोचना, इसकी बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको हमेशा ज़मीन से जुड़े रहने की ज़रूरत है। ऐसा मंगल आपको रणनीति बनाने में बहुत ज़्यादा माहिर बना सकता है, क्योंकि आठवां भाव है वो बहुत ही मिस्टीरियस है। इसलिए आप जो भी योजना या जो भी प्लान बनाएंगे, जो भी रणनीति बनाएंगे, वो दूसरों के इजीली समझ में नहीं आएगा। अगर इस समय आप अपने शत्रुओं के लिए कोई ऐसा प्लान तैयार करें जिससे आप उनको पराजित कर सकें या नुकसान पहुंचा सकें, तो ये भी आप इजीली कर पाएंगे। लेकिन मंगल का यहाँ स्थित होना वैसे हम उतना अच्छा नहीं मानते हैं, पर अब जो साइन है, जो राशि है, उसके ऊपर बहुत हद तक डिपेंड करेगा कि कौन से राशि में यहाँ मंगल स्थित है। नॉर्मली अगर यहाँ अग्नि तत्व राशियों में मंगल स्थित हो तो आपको मंगल फायदे बहुत सारे दे सकता है, लेकिन यहाँ पर नुकसान भी काफ़ी सारे हैं। तो आठवें भाव के मंगल की दशा में आपको हर प्रकार से एक सावधानी सबसे बड़ी ये रखनी है कि किसी भी काम में बहुत जल्दबाजी नहीं करनी है। बहुत जल्दी जल्दी सोचकर बहुत जल्दी जल्दी पैसा कमाना या कोई भी ऐसा प्लान तैयार करना जिसकी मदद से आप इन फ्यूचर उस प्लान को यूज़ करके कुछ नया क्रिएट कर रहे हैं या कुछ ना कुछ नया प्राप्त करने के लिए देख रहे हैं। ऐसा मंगल आपके कार्यस्थल में और आपके कार्य क्षेत्र में अचानक से बदलाव ला सकता है, आपके विचारों में और आपकी रणनीति में अचानक से बदलाव ला सकता है। ऐसे मंगल की दशा में आप ये फील करेंगे कि वास्तव में जो आप करना चाहते हैं वो आप स्ट्रांगली करने को देख रहे हैं, लेकिन आपको जो ऊर्जा है वो पर्याप्त नहीं मिल रही है या आपको सेल्फ मोटिवेशन की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। अब ऐसा मंगल आपको वाणी के माध्यम से बहुत ज़्यादा स्ट्रांग स्थिति प्रोवाइड करेगा, क्योंकि मंगल की दृष्टि यहाँ पर आपके सेकंड हाउस पर रहती ही रहती है। ऐसे में आप अगर अपनी वाणी से कुछ ऐसा काम कर सकें जिसकी मदद से आप काफ़ी ज़्यादा अर्निंग्स कर सकते हैं या अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं, तो इस पर आपको ध्यान अवश्य देना चाहिए। लेकिन यहाँ स्थित मंगल आपके व्यवहार को कभी-कभी बहुत ज़्यादा बिगाड़ भी देता है। मंगल की सात वर्ष की दशा के दौरान आपको अपने स्वास्थ्य को लेकर अचानक उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है। यहाँ पर अगर आप अपने जीवन साथी की फैमिली के साथ मिलकर अगर कोई काम करेंगे या प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई काम करेंगे या प्रॉपर्टी परचेज वगैरह करेंगे या अपने पैतृक संपत्ति में कोई मामला है तो उसको लेकर काफ़ी चुनौतियाँ आ सकती हैं। तो ज़्यादातर केस में यहाँ स्थित मंगल आपको चुनौतियों की तरफ लेकर जाएगा और उन चुनौतियों से पार पाने की क्षमता भी आपको देगा, लेकिन कुछ ना कुछ आपको नुकसान होगा। चाहे तो आप मेंटली बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब रहें, चाहे आपको शारीरिक रूप से कोई चोट लगे या किसी के साथ कोई विवाद हो, दुर्घटना हो, ऐसा सब हो सकता है।
यहाँ पर मंगल स्थित होते हुए आपके मन में एक अनजाना से भय डेवलप करेगा। इस भय की वजह से कभी-कभी आप किसी भी काम को करते समय, जब वास्तव में आप जब प्लान तैयार कर रहे हैं उस समय नहीं, बल्कि जब आप पर्टिकुलर किसी भी काम को कर रहे हैं उस समय थोड़ा घबराए हुए से रहेंगे और आपकी फीलिंग्स जो हैं किसी भी पर्टिकुलर काम को लेके या किसी भी योजना को लेके बहुत ही अजीब हो सकती हैं। बहुत ही ऐसी फीलिंग्स हो सकती हैं जहाँ पर आप अपने आप को बहुत ज़्यादा जकड़ा हुआ महसूस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा रेस्ट्रिक्शन में महसूस कर रहे हैं। इस प्रकार का मंगल आपको धन संबंधी और प्रॉपर्टी संबंधी फ़ायदे ज़रूर करवाता है, लेकिन हमेशा कुछ ना कुछ नुकसान होने के पश्चात या हमेशा कुछ ना कुछ मेंटल टेंशन देने के बाद में। ऐसे मंगल की दशा में आपका कोई बहुत बड़ा एक्सीडेंट होना, आपके शारीरिक रूप से कोई बहुत बड़ी इंजरी होने के चांसेस बनेंगे। इसके साथ साथ ऐसा मंगल आपको अपनी महादशा के दौरान आपके जो इन-लॉज हैं उनके साथ स्ट्रांगली कनेक्ट करेगा। अगर आपका व्यवहार उन लोगों के साथ अच्छा नहीं रहता है तो आपको ऐसा मंगल काफ़ी नुकसान करवा सकता है। आपका जो जीवन साथी है वो अपनी वाणी के माध्यम से आपको बहुत स्ट्रांगली प्रभावित करने की कोशिश करेगा। अगर मंगल यहाँ कमज़ोर है तो आपको चुनौतियाँ बहुत ज़्यादा आएंगी जीवन में। इवन अपनी मैरिड लाइफ को लेकर भी काफ़ी ज़्यादा चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ सकता है। अब डिपेंड ये करता है कि मंगल आपके चार्ट में कौन-कौन से भावों के स्वामी हैं। देखिए, यहाँ मंगल स्थित होने की वजह से आप अपने आप को बहुत ज़्यादा सक्रिय तो देखेंगे, लेकिन आप बहुत ही सेक्रेट तरीके से सक्रिय देखेंगे जब दूसरों को ये सब नज़र नहीं आता कि आप कितने ज़्यादा सक्रिय हैं। भले ही आप अपना फिजिकली सक्रिय हैं या माइंड से बहुत ज़्यादा सक्रिय हैं, दोनों प्रकार की सक्रियता ज़रूर देखने को मिल सकती है। ऐसा मंगल आपको ज़रूरत से ज़्यादा वर्कलोड दे सकता है। इससे कभी-कभी आपको शारीरिक रूप से परेशानी होना या आपको कोई नुकसान होने के भी चांसेस बनेंगे। अब मंगल आपके चार्ट में जिन जिन भावों को भी रिप्रेजेंट कर रहा है उन भावों से संबंधित अगर आप कोई प्लान तैयार करते हैं मंगल की दशा के दौरान तो आपको बहुत ज़्यादा अवेयर रहने की ज़रूरत है। आपको मंगल की दशा के दौरान उन पर्टिकुलर भावों से रिलेटेड कार्य योजना या कोई भी प्लान तैयार करते समय थोड़ा सावधानी बरतने की ज़रूरत है, ज़्यादा से ज़्यादा व्यापारिक होने की ज़रूरत है। अगर आप ऐसा कर जाते हैं तो आप अक्सर थोड़े लंबे समय बाद ही सही, लेकिन आप सफल ज़रूर होंगे। इस प्रकार का मंगल वास्तव में आपके लिए बहुत सारी चुनौतियां लेकर आएगा, लेकिन इसके साथ साथ बहुत सारे नए अवसर भी लेकर आएगा, जहां पर आप किसी के साथ जॉइंटली काम कर सकते हैं, आप सेक्रेट तरीके से धन या पैसा कमा सकते हैं, आप इवन प्रॉपर्टी का फ़ायदा पा सकते हैं। लेकिन आप अपने इमोशंस को, अपने एक्सपेक्टेशंस को कितना ज़्यादा कंट्रोल कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मंगल का संबंध अगर आपके चार्ट में लगन या फिर चतुर्थ भाव या फिर सप्तम भाव या फिर आपके छठे भाव या फिर आपके बारहवें भाव से है, यानी इन भावों के अगर मंगल स्वामी हैं तो आपको चुनौतियां ज़्यादा आ सकती हैं और आपका डोमेस्टिक जो लाइफ है वो ज़्यादा प्रभावित हो सकता है और आपके मेंटल पीस पे बहुत गहरा असर ऐसा मंगल डालेगा अपनी महादशा के दौरान।
अब मंगल की दशा के दौरान आपको धन संपत्ति के फायदे होने के बहुत ज़्यादा चांसेज है, जिसमें भी आपको वास्तव में कोई बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर मंगल अच्छी स्थिति में है। लेकिन देखिए, मंगल जो है वो काफ़ी फायरी है और मंगल की दशा में आप कुछ भी ऐसा एक्सपेक्ट ना करें जो बिना विवाद के हो सकता है, जहां पर लड़ाई झगड़ा ना हो या जहां पर आप फिजिकली और मेंटली उतने एक्टिव ना हो। तो अपने आप को हमेशा सक्रिय रखने की ज़रूरत है वास्तव में अगर आपको पर्टिकुलर किसी भी टारगेट पर पहुंचना है। इसके साथ साथ मंगल की दशा में जो कुछ आप जीवन में पाना चाहते हैं, अपने करियर में पाना चाहते हैं, उसके लिए प्लान तैयार करने का समय रहेगा। अगर ये दशा आपको लगभग 20 या 25 के आसपास की एज में मिल जाती है तो आपके लिए बहुत ही बेस्ट समय रहेगा अपने लिए आगे के लिए प्लान तैयार करने के लिए। ऐसा मंगल वास्तव में आपके अंदर बहुत ज़्यादा रोग प्रतिरोधक क्षमता को डेवलप करेगा, आपके अंदर एग्रेशन को डेवलप करेगा, जिससे आप अपने आप को जल्दी से समझ पाएंगे और जल्दी से कोई भी प्लान जो आपने तैयार किया है उस पर तेज़ी से काम कर पाएंगे। इस प्रकार का मंगल वास्तव में आपको ब्लड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स दे सकता है। शरीर पर कहीं घाव होना, कट लगना या कोई अन्य शारीरिक चोट की संभावना बन सकती है। इसके साथ साथ ऐसा मंगल अगर किसी भी अदर प्लेनेट से संबंध बना रहा है, जैसे कि Ketu से संबंध है, तो काफ़ी विस्फोटक हो सकता है। या अगर बृहस्पति जैसे ग्रह से संबंधित है तो फिर आपको ये कुछ ना कुछ नया एक्सप्लोर करने में हमेशा मदद करेगा। पर देखिए, जिस भी भाव में हमारा मंगल स्थित होता है उस भाव से जुड़े हुए कार्यों को करने के लिए मंगल हमें हमेशा ही फोर्स करता है। तो इसी वजह से आपको ऐसा मंगल अगर अकेला ही बैठा है अष्टम भाव में तो अपनी महादशा के दौरान हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखने, कुछ नया क्रिएटिव करने, आप अकल्ट के फील्ड में या रिसर्च के फील्ड में कुछ ना कुछ नया सीखेंगे और करेंगे। इस प्रकार का मंगल वास्तव में आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिकल बनाने का प्रयास करेगा। अब आप मंगल की एनर्जी को कैसे यूज़ करते हैं, कितना ज़्यादा पॉजिटिव वे में या नेगेटिव वे में यूज़ करते हैं, इसके ऊपर बहुत हद तक डिपेंड करेगा। ये सब आपके ऊपर ही डिपेंड है। यहाँ पर मंगल आपके लाभ स्थान को देखने के साथ साथ आपके सेकंड हाउस पर भी दृष्टि डालते हैं। तो यहाँ पर सबसे मेन है फिर आपकी वाणी। आप अपनी वाणी से कैसे बोलते हैं, आपके जो वर्ड्स निकलते हैं मुंह से वो कितना फास्ट निकलते हैं या कितना स्लो निकलते हैं, इसका भी बहुत गहरा इम्पैक्ट आपकी लाइफ पर पड़ेगा। इसके साथ साथ मंगल आपके थर्ड हाउस को देखते हैं। अब थर्ड हाउस को जब भी मंगल ऐसी स्थिति में देखते हैं तो भाई बहनों, पड़ोसियों और रिश्तेदारों से थोड़ा विवाद जरूर उत्पन्न कर सकते हैं। लेकिन ऐसा मंगल आपको काफ़ी ज़्यादा जोखिम लेने के लिए भी प्रेरित करेगा, काफ़ी ज़्यादा आक्रामक भी बनाएगा। तो आप में बहुत अधिक आक्रामकता होने की वजह से कभी-कभी आप कोई ऐसा ब्लाइंडली फैसला ले सकते हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है। तो ये सब बातों का आप ध्यान रखेंगे मंगल की महादशा के दौरान, जब भी मंगल आपके लगन चार्ट में आठवें भाव में स्थित हो।